हिंदी साहित्य की मनोरम और अनुपम कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। Aaj Suniye सुप्रसिद्ध एवं अग्रगण्य वरिष्ठ लेखिका उर्मिला शिरीष जी की लिखी हुई कहानी नाच गान। तो शुरू करें कहानी नाच गान। लड़कियां नाच रही हैं, लड़के गा रहे हैं। लड़कियों के पांवों में थिरकन, उनकी आंगिक मुद्राएं, चेहरे पर मुस्कान, देह के अंग प्रत्यंग में संचालन, आंखों में अभिनय, चेहरे पर हाव भाव, कमर और वक्षों में लचक नज़ाकत, सब कुछ लय और ताल में है। वे नृत्य की समझ रखती हैं और नृत्य करती आ रही हैं। ये देखकर ही एहसास हो रहा है। लड़कों के स्वर में आवारगी है, उनकी भुजाओं में बल प्रदर्शन है, छाती पर पुरुषार्थी लक्षण यानी उतार चढ़ाव गढ़ाव है, आवाज़ में मस्ती है, मदहोशी है, मजाक है, शब्दों में कलाबाजियां हैं। लड़कियां कमर में हाथ डालकर, आंखों में आंखें डालकर नाचती हुई नाच में डूबती जा रही हैं। गुजरते वक्त के साथ नाच गान हवाओं के साथ गूंज पैदा कर रहा है। धीरे धीरे नर्तक, गायक और नृत्य गान एकाकार होते जा रहे हैं। संगीत और नृत्य ने जीवन की गति को यौवन में, यौवन की आभा में ढाल दिया है। लड़के पल पल उनके प्रति आकर्षित होते, ललचाती निगाहों से, चकित भाव से लड़कियों की तरफ निर्निमेष देख रहे हैं। ये पल उनके जीवन के सबसे यादगार और जीवंत पक्ष हैं। नए भावों का प्रस्फुटन होता जा रहा है। उनके हृदय में, मन में संगीत और नृत्य ने अनकहा नशा पैदा कर दिया है। नाच गाना, मजाक मस्ती, गीत संगीत जब अपनी चरम अवस्था में था, ढलती दोपहर की धूप चारों तरफ चमक फैला रही थी, लोग घरों को लौट रहे थे, सारा वातावरण आनंदमय और रागमय होता जा रहा था। तभी अचानक एक आवाज़ ने वहाँ खौफ का माहौल बना दिया। क्या हो रहा है ये सब? बंद करो बेशर्मो, ये क्या तरीका है? कैंप में कुछ सीखने और करने आए हो या रासलीला रचाने? मदमाते थिरकते नृत्याभिभूत पांव एकदम थम गए। भौचक चेहरे, विस्मय में डूबी आंखें, सहमती हुई लड़कियां दीवार की ओट में सरकने लगीं। आखिर बात क्या है? एक लड़के ने आकर बढ़कर कहा। धूप में लंबी होती परछाइयों पर भारी कदमों की धमक को अपने भीतर महसूसते उनकी तरफ लुक छुप कर देखती लड़कियां धीरे धीरे एक दूसरे का हाथ पकड़ने लगीं। उनके बाल बिखर रहे हैं, पसीने से चिपक रहे हैं, अंदर बहता पसीना कपड़ों में समाता जा रहा है। दिल की धड़कनें तेज़ होती जा रही हैं, भय के मारे पूरी देह कांप रही है। वे मदद के लिए भीतर बाहर निगाहें दौड़ाती हैं, पर बिल्डिंग में फ़िलहाल कोई नहीं है। जो थे, जितने थे, वे सब यहीं आ गए थे तमाशा देखने।
कल भी मना किया था या नहीं कि किसी प्रकार का धमाल नहीं होगा? तुम लोगों के माँ बाप को पता है या नहीं? कैंप के नाम पर अय्याशी चल रही है। रात रात भर सड़कों पर घूमती हो, आवारागर्दी करती हो। कल रात हमने उन दोनों को पकड़ा था। इतनी पिटाई और धमकी के बाद भी नहीं माने। माँ बाप की आंखों में धूल झोंक रहे हो। उसकी आवाज़ डरावनी और भारी होती जा रही थी। जी हम लोग परमिशन लेकर आए हैं, एक लड़की ने डरते डरते कहा। दीवार के किनारे खड़े वृक्ष की घनी शाखों पर असंख्य परिंदे शोर मचा रहे थे। उन्हें नहीं पता था कि अपनी आज़ादी खोकर इंसान कैसे अपनी चहचहाहट भूल जाता है। काश वो समझ पाते कि मासूम चिड़ियों की चहचहाहट बंद करके वे गिद्ध कितने क्रूर होते जा रहे थे। बाहर इक्का दुक्का गाड़ियों का आना जाना लगा था। नीचे कुछ लड़के समूह बनाकर बैठे थे। वे इन्हीं के ग्रुप के थे और इनकी पहरेदारी कर रहे थे। लीना कौन है? दाढ़ी वाला लड़का जो देखने में हट्टा कट्टा था, उसकी आंखों में क्रूरता थी और पूरा बदन ही जैसे क्रूरता की थाप पर फड़क रहा था। सफ़ेद रंग के कुर्ते पायजामे पर उसने एक मफलर डाला हुआ था। उसने अपने चौड़े चपटे माथे पर तिलक लगाया हुआ था और गले में कई तरह की मालाएं आपस में गुथी हुई थीं। मैं, लड़की कतार से बाहर निकलते हुए बोली, आपसे बात करनी है अभी। मैं आपसे कोई बात नहीं करना चाहती हूँ, लड़की ने खौफ की दीवार फांदते हुए तटस्थ भाव से कहा। लड़की के चेहरे पर किसी प्रकार का भय, हैरानी या संकोच नहीं था। बात तो आपको करनी ही होगी, वरना आपके माता पिता के पास जाएंगे हम। फिर वही धमकी भरी आवाज़। जाइए, किसने रोका है आपको? फिर वही बेरुखी। इमरान को जानती हो? हाँ। कौन है? मेरा दोस्त है। सिर्फ दोस्त? हाँ दोस्त। कब से जानती हो? पाँच साल से। उसके अब्बा आए थे मेरे पास। तो तुम दोनों शादी करने जा रहे हो? ये मेरा पर्सनल मैटर है, आपको कोई हक नहीं बनता मुझसे इस बारे में सवाल पूछने का। सारी लड़कियां लीना का चेहरा देखे जा रही थीं। सवाल जवाब उससे किए जा रहे थे, लेकिन रूह उनकी कांप रही थी। ये पर्सनल मैटर नहीं है, कॉमन मैटर है, समझी? कोई और लड़का नहीं मिला आपको? आप मेरी और इमरान की बेइज्जती कर रहे हैं, लीना ने सख्ती से कहा। अब वो लड़कों के ठीक सामने खड़ी थी। मैं आपकी और आप सबकी पुलिस में कंप्लेंट करूंगी, प्रताड़ित करने, बदतमीज़ी करने और मेरी पर्सनल लाइफ में हस्तक्षेप करने की। लीना ने मोबाइल ऑन करते हुए कहा। चारों तरफ सन्नाटा छा गया।
लड़कों का ग्रुप एक दूसरे का चेहरा देखने लगा। पासा पलटता नजर आ रहा था उन्हें। फिर भी वे हार नहीं मानना चाहते थे, फिर भी वे धमकाना डराना चाहते थे, फिर भी वे अपनी तरफ से समाज की ठेकेदारी करना चाहते थे, फिर भी वे लीना को लड़की होकर उनसे टकराने का क्या नतीजा निकलेगा ये संदेश देना चाहते थे। आप कितना जानती हैं इमरान को? आपसे ज़्यादा। आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। आप नहीं मानेंगी? नहीं। चाहे जो हो, जो भी हो। गाते हुए लड़के एक तरफ खड़े सबका चेहरा ताक रहे थे और नाचती हुई लड़कियां धीरे धीरे अपना मेकअप, गजरा, चूड़ियां उतारने लगी थीं। उनका सारा उत्साह उल्लास समाप्त हो गया था। क्या लफड़ा है? एक लड़के ने दूसरे लड़के से पूछा। ये लोग यहाँ क्यों और कैसे आ गए? क्या ये वही लड़का है? एक लड़की ने लीना के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। प्लीज़ इस समय मुझसे कोई बात मत करो। लीना ने मोबाइल उठाया और दूर एकांत में जाकर बात करने लगी। ये आपने करवाया? मुझसे बात मत करो, समझी? आप इतनी घटिया हरकत करोगी, वो भी यहाँ जहाँ कैंप लगा है। क्या इज्जत रह गई मेरी? मैं उन सबके खिलाफ पुलिस में कंप्लेंट करने जा रही हूँ। देखती हूँ कौन रोकता है मुझे। ये मेरी लाइफ है, मेरी पर्सनल लाइफ। मैं आपकी तरह धक्के खाकर नहीं रह सकती। वो मेरा दोस्त है, मुझे समझता है, मैं उससे प्यार करती हूँ। ये कितनी बार जता चुकी हूँ आपको। मैं उसी से शादी करूँगी। मैं उनके रिलीजन, उनके कस्टम्स, उनकी तहजीब को समझती हूँ, एडजस्ट कर लूँगी। आप तो पागल हो चुकी हो टीवी के बहस शो देखकर। आपको वही सच लगता है, हमारी रिलेशनशिप नहीं, हमारा प्यार नहीं। उसके अब्बा का फ़ोन आया था कि मैं तुम्हें रोकूं। उन्हें अपने समाज की लड़की चाहिए जो पांच वक्त नमाज पढ़े, बुर्का पहने, उनके परिवार की देखभाल करे। वे नौकरी नहीं करने देंगे, ना ही आगे की पढ़ाई। उधर से आती आवाज़ में गहरी चिंता थी, दर्द था, आंसू थे। इन बातों की चिंता आप छोड़ दें, वे क्या करने देंगे क्या नहीं ये मुझे सोचना है, आपको नहीं। अगर वो ऐसा चाहते हैं तो मैं वैसा ही करूँगी। लीना चिल्ला रही थी। आज तक तुमने ये भी नहीं बताया कि वो करता क्या है। उधर की आवाज़ तेज़ होती जा रही थी। उस आवाज़ में अब रुलाई थी। उसके काम के बारे में कितनी बार तो बता चुकी हूँ मैं। वो पासपोर्ट बनवाने का काम करता है, यानी दलाली करता है, फर्जी पासपोर्ट बनवाता है। आप हमेशा गलत ही सोचोगी। आपने उसके बारे में अपनी धारणा जो बना ली है। हमें तो सब सोचना पड़ेगा। नहीं, कहा ना आपको कोई मतलब नहीं रखना है।
वो कट्टर मुसलमान है। ये जानते हुए भी हमें कोई ऐतराज़ नहीं, ये उसका मजहबी मामला है, हमें उसके धर्म और जाति से परहेज नहीं है, पर तुम्हारे साथ एडजस्ट करना उसके लिए कितना मुश्किल होगा, तुम्हारा सारा कैरियर चौपट हो जाएगा। हो जाने दो, मैं उसको और उसकी फैमिली को ज़्यादा जानती हूँ या आप? आपने ज़्यादा इंटरफेयर किया तो मैं आपको ब्लॉक कर दूँगी, पता नहीं चलेगा कि कहाँ हूँ मैं। फिर रोती रहना और अचार डालना अपने धर्म, कर्म और परंपराओं का, ढोल बजाना अपनी फैमिली और सोसाइटी का। कहकर उसने मोबाइल बंद कर दिया और नीचे उतरकर सड़क के किनारे पैदल चलने लगी। गुस्से से थर-थर कांपती वो चुपचाप रोती जा रही थी। उसका हृदय आने वाले तूफान की धमक से भरा हुआ था। वो इस समय दुनिया की उन तमाम दीवारों को गिराने के लिए तड़प रही थी, बल्कि प्रतिरोध के लिए बलबला रही थी, जो उसके और इमरान के बीच खड़ी थी। यार, लीना तो बड़ी छुपी रुस्तम निकली। दोनों के परिवार वाले नहीं चाहते हैं, पर हिम्मत तो देखो उसकी। तभी सबने अपने मोबाइल के व्हाट्सएप पर देखा इमरान और लीना की सैकड़ों तस्वीरें, जिसमें वे दोनों अलग-अलग मुद्राओं में मस्ती कर रहे थे, घूम रहे थे, पानी की लहरों पर तैर रहे थे, एक दूसरे से सटे चेहरे उनके परस्पर चुंबनों से भीग रहे थे। ये सब उसने माँ को बताने के लिए, जताने के लिए, चिढ़ाने के लिए किया था। माँ देखें और समझें कि वो इमरान के साथ कितनी आगे निकल आई है। माँ सदियों पुरानी दकियानूसी सोच को लेकर खड़ी हैं और वो वो मानती ही नहीं है कि जाति और धर्म आज के समाज में कोई मायने रखते हैं। वो धर्म की नहीं, पर्यावरण की चिंता करती है। वो परंपराओं की नहीं, परिंदों के बारे में सोचती है। वो जाति नहीं, नदियों और पहाड़ों के बारे में बात करती है। इस समय उसे इमरान की चिंता सता रही थी। पता नहीं वो लड़के उसे परेशान ना कर रहे हों या उस पर कोई इल्ज़ाम ना लगा दें। साले कमीने घटिया, कुत्तों को छोड़ूंगी नहीं, अभी शिकायत करती हूँ। और उसने एक लंबी चौड़ी शिकायत भेज दी। मेरी आज़ादी पर, मेरी लाइफ पर, मेरी ज़िंदगी पर, मेरी सोच पर, मेरे दिल दिमाग पर वो लोग कंट्रोल करना चाहते हैं, जिनका दूर दूर तक मुझसे कोई वास्ता नहीं है, जान पहचान तक नहीं है। आ गए मेरे जीवन के ठेकेदार बनकर, फ्रॉड कहीं के। उसने देखा लड़के लड़कियां गोल घेरा बनाकर दबे स्वर में बात कर रहे हैं। जाहिर है उसी के बारे में मन गढ़ंत या मसालेदार बात कर रहे होंगे। वो दूर से देखती रही। शाम होने को थी। इस इलाके में परिंदों का जमावड़ा कुछ ज़्यादा ही है। रेलवे स्टेशन के आसपास हजारों की संख्या में पक्षी लौटकर अपने स्थानों पर अदृश्य होते जा रहे थे। डूबती शाम की चादर फैलती जा रही थी। हल्की सी रोशनी में वो खड़ी अपनी ही परछाई को छोटी होती देख रही थी। किसी भी लड़की ने आज उसे पुकारा नहीं, खाने के लिए भी नहीं कहा।
अचानक कहीं लीना उन सबके लिए पराई, चरित्रहीन और ख़राब लड़की हो गई थी, जो अपने परिवार की प्रतिष्ठा को धूल दूसरित करने में लगी है, जो इमरान से प्रेम नहीं, प्रेम का नाटक कर रही है, जो शादी से पहले साथ में रहकर अय्याशी कर रही है। उनकी धारणा के अनुसार जो अपने माता पिता की नहीं हो सकती, वो किसी की भी नहीं हो सकती। वे सब अपने अपने रूम में जा चुकी थीं। डाइनिंग टेबल पर मिलेंगी तब बताऊंगी सबको। घुन्नी, सबकी सब डरपोक, शादी के बाद पिटेंगी, गालियां खाएंगी, पर अपनी ही जाति में शादी करेंगी। इनके तथाकथित शराबी कमीने पति, जिनके आगे ये नंगी होकर अपने आप को पतिव्रता और सती होने का ढोंग करेंगी। हमारे समाज का कुछ नहीं हो सकता, न यहाँ की लड़कियों का। वो स्वयं की पीठ थपथपाए जा रही थी, क्योंकि अभी अभी उसने लड़कों के एक ग्रुप को डांट कर भगा दिया था, उनकी शिकायत कर दी थी। पूना में भी उसने अपने मकान मालिक के खिलाफ शिकायत दर्ज करवा दी थी और वैलेंटाइन डे पर सिर्फ इसलिए पूरे दिन पार्कों में घूमती रही थी कि कोई आकर उसे रोके, मना करे, तब वो पूरी मीडिया को बुलाकर इनकी भद्द खोलेगी। धीरे धीरे सीढ़ियाँ चढ़ती हुई लीना के मन में अजीब सा उन्माद हिलोरे ले रहा था। सबका विरोध करने का उन्माद, सबको मज़ा चखाने का उन्माद, स्वयं को सच बताने का उन्माद। दुनिया भर के साहित्य के महानायक और महानायिकाएं उसके सामने सीना ताने, सिर उठाए आलोक की पगडंडी पर चल रहे थे। वो उन पात्रों की मानस पुत्री, हमदर्द, हमराज बनकर आगे बढ़ी जा रही थी। आगे का रास्ता कांटों से भरा था, पर उसे कांटों पर चलना मज़ेदार लगता है। वो कांटों की चादर पर प्रेम के घुंघरू बांधकर जीवन भर नृत्य करने को तैयार थी। इमरान का मोबाइल बंद आ रहा था। मैसेज कर दिया था, कई मैसेज। अंततः थक कर वहीं सीढ़ी पर बैठ गई इमरान के फ़ोन के इंतज़ार में। अब तक वो बाईस बार मोबाइल पर कॉल कर चुकी थी। एक एक पल भारी होता जा रहा था। समय की अनंतता और उसमें घिर जाने की पीड़ा से वो छटपटा रही थी। अंततः एक घंटे के बाद इमरान का फ़ोन आ ही गया। मैंने कहा था ना कि मेरे परिवार वाले राजी नहीं होंगे। आज अब्बू ने आपकी मम्मा को फ़ोन पर बहुत बुरा भला कह दिया, उनको धमकाया है। ओ, मुझे लगा मम्मा ने मेरी शिकायत की होगी। आपकी मम्मा ने कुछ नहीं किया। उन्हें राजी करो ना इम्मू, प्लीज़। किस किस को राजी करूं लीना? मैं अपने परिवार को, अपने धर्म को, अपनी तहजीब को, अपने उसूलों को नहीं छोड़ सकता। ये हमारे बीच पहले से ही तय था कि हम एक दूसरे के परिवार का, धर्म का, तहजीब का सम्मान करेंगे। तुमने भी इस बात को कबूला है, पर मेरे अब्बा बिल्कुल भी मानने को तैयार नहीं है। वे मस्जिद में जाकर बड़ी बड़ी बातें करते हैं, टीवी चैनल पर अलग बातें करते हैं, लेकिन परिवार में आकर एकदम बदल जाते हैं। उनके तीन चेहरे हैं, तीन जबानें हैं।
मेरे साथ इतने साल की रिलेशनशिप है, उसका क्या? बोलो इमरान। क्यों हमें फिल्मी सिचुएशन में आना पड़ रहा है? क्यों इतना सीन क्रिएट किया जा रहा है? क्या तुम्हें अच्छा लग रहा है कि गुंडे आकर मुझे यहाँ कैंप में धमका रहे हैं? इनको किसने कहा यहाँ आने के लिए? ये हमारे खिलाफ घिनौनी हरकत है। आश्चर्य कि हमारे पेरेंट्स ही हमारे खिलाफ गुंडों का इस्तेमाल कर रहे हैं। कम्युनल मैटर बनाकर हमें अलग करना चाहते हैं। क्या तुम पूछोगे अपने अब्बू से कि उन्हें ऐसा करने की क्या ज़रूरत है? मैं सब समझता हूँ, पर मैं अब्बू से कैसे कहूँ, कैसे लड़ूँ? वैसे ही जैसे मैं अपनी मम्मा से लड़ रही हूँ, मैं तुम्हारे लिए अकेले ही लड़ रही हूँ, अपने पूरे ख़ानदान से, पापा से, मामाओं से, मौसियों से, सबसे लड़ते हुए मैं उनकी नज़रों में गिर चुकी हूँ। चलताऊ भाषा में कहूँ तो मैं परिवार में बदनाम हो चुकी हूँ। मेरे परिवार वाले सोचते हैं कि मैं कभी भी भाग सकती हूँ। मम्मा तंत्र मंत्र करवा रही हैं, बाबाओं और पंडितों के पास जा रही हैं कि मुझे तुमसे कैसे मुक्त किया जाए। मम्मा तो गहरे सदमे में हैं, पर तुम इमरान डिसाइड करो, डिसीज़न लो, हमारे पास वक्त नहीं है। लीना लगातार बोले जा रही थी और उधर इमरान हाँ हाँ नाना किए जा रहा था। आज भी हम सौ साल पहले के समाज में जी रहे हैं। बचपन से ही मैं इन बातों को नहीं मानती थी, बल्कि मैं मजाक उड़ाती थी, पर आज मेरे सामने ही ये बातें आ रही हैं दोनों तरफ से। तुम्हारे लिए मैं जितना चेंज होना चाहती हूँ, बल्कि हो रही हूँ। कुरान पढ़ना, तुम्हारी एक एक बात को समझना, उसे एक्सेप्ट करना, तुम्हें भी तो मेरे लिए चेंज होना पड़ेगा इमरान। लीना की आवाज़ में याचना का भाव घुलने लगा। मैंने कब कहा कि मैं चेंज नहीं होऊंगा? वक्त दो लीना, थोड़ा सा वक्त। लो ना वक्त, पर कब तक, कितना लंबा? क्या यूं ही उम्र निकल जाएगी? मुझे डिसाइड करना होगा कि मैं तुम्हारे साथ रहूंगी या नहीं, या फिर अकेले ही लड़ती रहूंगी। यदि ऐसा ही चलता रहा तो मैं पढ़ने के लिए निकल जाऊंगी। मैं खुद को डिप्रेशन से बचाना चाहती हूँ। मैं नमाज के बाद तुम्हें फ़ोन करता हूँ। इमरान ने फ़ोन काट दिया था। वो एकदम अकेली सीढ़ी पर बैठी थी। दीवार पर दो मोटी छिपकलियां चिपकी थीं। मच्छर भिनभिना रहे थे। उसे लग रहा था जैसे उसकी देह छिल गई हो। चिनचिनाता दर्द पूरी देह में दौड़ रहा था। मन संताप, शंका और बेबसी के कारण अस्थिर था। अनिर्णय की स्थिति ने उसकी सारी सोच को, खरे सपनों को, सारी ताकत को छिन्न भिन्न कर दिया था। उसका निर्णय सटाक से बॉल की तरह उसी की तरफ फेंका जा रहा था। सामने वाला बॉल को उछाल रहा है पर पकड़ नहीं रहा है। ऊपर रूम में लड़कियों के खिलखिलाने की आवाज़ गूंज रही थी। इधर लड़के ठहाके लगा रहे थे। कैंप का कल आखिरी दिन होगा। सब अपने अपने घर लौट जाएंगे, यहाँ की यादें लेकर, यहाँ की हंसी लेकर, यहाँ की बातें गप्पें लेकर। लेकिन मैं मैं क्या लेकर जाऊंगी? जलालत, कटाक्ष, मजाक उड़ाती निगाहें, घृणा से भरी आंखें।
लीना को लगा निबिड़ अंधकार के बीच वो एक तारिका की तरह है, जिसकी अपनी चमक तो है, पर उसकी चमक से कोई दूसरा नहीं चमक रहा है। अनंत आकाश में एकाकी उपेक्षित तारिका। ममा को बिना बात के कितनी बातें सुना दी, जबकि इमरान अपने अब्बू को एक शब्द नहीं बोलता है। क्या मैं ही मूर्ख हूँ या गंवार या नादान, जबकि इमरान हमेशा शांत, स्थिर और अडिग रहता है? ऐसा क्यों? क्या सचमुच हमारा मन हमारे शरीर में कैद होकर भी कहीं दूर, अलग, बहुत अलग होता है, अपनी पीढ़ियों के अंश से बना? यानी इमरान में उसके अब्बू हैं, पर मेरे भीतर मेरी ममा तो नहीं है। तो फिर मेरे भीतर कौन है? कौन, किसका अंश है मेरे भीतर? लीना, ऊपर आओ। मैडम की आवाज़ से वो चौंकी। सीढ़ियाँ चढ़ते हुए एकाएक गिरते हुए बची। उसके मोबाइल पर मैसेज था, आज के बाद मेरे बेटे से मिलने की कोशिश मत करना। आप अपना जीवन देखें और परिवार के साथ रहें। आपका और इमरान का निकाह कभी नहीं हो सकता। हर बात में धर्म और संप्रदाय की बात करना ठीक नहीं है। बात पसंद नापसंद की भी हो सकती है। सदियों से चली आ रही रवायतों को आपकी ज़िदों के कारण हम नहीं छोड़ सकते। आप बेवजह हमारे परिवार को सड़क पर ला रही हैं। अपनी हदें पहचानिए और उसी में रहिए। खुदा आपको बरकत दे। खुदा हाफिज़। इमरान का अब्बू। उसे लगा वो आकाश से गिरकर किसी पेड़ पर आ टपकी है। पेड़ हवा में झूल रहा है। उसकी शाखाएं आपस में जोर जोर से टकरा रही हैं। रात और दिन, प्रकाश और अंधकार, अच्छा और बुरा, किसी का भी उसे एहसास क्यों नहीं हो रहा है? दूसरी सुबह सामान पैक करते हुए उसके हाथ पांव कांप रहे थे। छाती में हवा का गोला अटक गया था। सांस लेने में उसे तकलीफ हो रही थी, जबान चिपक रही थी। उसने आसपास देखा कि कोई उसे पानी पिला दे, पर सब एक दूसरे की फ़ोटो निकालने, सेल्फी लेने में मस्त थे। साथ में पिक्चर देखने, पिकनिक पर जाने और पुनः पुनः मिलने की कस्में खा रहे थे। परस्पर बिछुड़ने का गम उनकी आंखों को नम बना रहा था। बाहर से आवाज़ें लगाई जा रही थीं क्योंकि बस आ चुकी थी। सामान रखा जा रहा था, लेकिन वो मोबाइल की स्क्रीन पर निगाहें जमाए बैठी थी, नितांत अकेली, उपेक्षित। लीना ने एक बार नहीं, दस बार उस मैसेज को पढ़ा। क्या इमरान ने लिखा है या सचमुच उसके अब्बू ने? इमरान इतना तो बता ही सकता है कि यदि शादी नहीं करनी थी तो रिलेशनशिप क्यों आगे बढ़ाई, क्यों उसकी भावनाओं के साथ खेलता रहा, क्यों उसको अपने प्रेम की तपिश में तपाता रहा, क्यों, क्यों? उसका मन हाहाकार कर रहा था, हृदय चीख चीख कर उस पर लानत बरसा रहा था। उसे लग रहा था काश वो चिड़िया बनकर दूर आकाश में उड़ जाए, वो मछली बनकर पानी में गहरी चली जाए, वो कहीं भी, धरती आकाश में अदृश्य हो जाए। एक जोर का उबाल उसके भीतर उठा। उस उबाल से उसकी देह थरथराने लगी। वो गिरती, रोती, फड़फड़ाती, सड़क पर भागती या इमरान से फ़ोन पर बात करने के लिए तड़पती। इसके पहले ही दो मजबूत बाहों ने उसे अपनी छाती से लगा लिया। आंसू भरी आंखों से उसने देखा, ये कोई और नहीं इमरान था जो उसे अपने अब्बू का फैसला सुनाने आया था। अभी आप सुन रहे थे उर्मिला शिरीष जी की लिखी हुई कहानी नाच गान। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। कल मिलेंगे फिर किसी उम्दा कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।